सेकेंड हाफ में बहुत सारी विसंगतियां, बहुत सारी समस्याएं आपके लिए नुकसान की स्थिति में आएंगी। मानसिक विकार हो रहा है, थोड़ा संभलें। जितना आप संभल सकते हैं उतना आपको संभलना चाहिए। जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप कर लीजिए। नमस्कार, बहुत स्वागत आपका jyotish disha satya ki raah में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. एक नए दिन का शुभारंभ और आज का दिन इसलिए बेहद खास है क्योंकि आज मनोकामना सिद्धि अनुष्ठान का आयोजन हमारे कार्यालय गाजियाबाद में होने जा रहा है। अब देखिए क्या किस्मत है आप सबकी, यह अनुष्ठान आपके निमित्त खोजा गया, आपके निमित्त दिया गया और आप इसमें पूरी श्रद्धा और तन्मयता से भाग ले रहे हैं। ये बड़ी बात है, ये बड़ी सकारात्मक पहुंच वाली बात है। हमारा प्रयास यही रहता है हमेशा कि कुछ नए-नए अन्वेषण, कुछ नए-नए खोज, कुछ नए-नए शोध हम आप तक लेकर के आते रहें। तो आज का दिन मनोकामना सिद्धि अनुष्ठान के लिए, अगर अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो अभी भी आपके पास मौका है। Nine three five four six one nine two five zero या double nine double nine zero two four zero double nine पर व्हाट्सअप करिए। कॉल मुश्किल से उठ पाएगा क्योंकि आज व्यस्तता ज़्यादा है। व्हाट्सअप करिए, व्हाट्सअप बहुत सारे स्टाफ अटेंड करते रहते हैं, तुरंत आप तक जानकारी पहुंचेगी। शुल्क जमा करिए और संकल्प करवा लीजिए। नक्षत्रीय संकल्प है ये, एक अलग तरह का संकल्प शोध है ये, ये आपको पता चलेगा। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
ज्येष्ठ माह शुक्ल पक्ष द्वादशी तिथि है आज। प्रदोष बट सावित्री व्रत, सुबह सात सत्ताईस तक द्वादशी है, इसके बाद त्रयोदशी तिथि का उदय। चंद्रमा सुबह ग्यारह बजकर चार मिनट तक तुला राशि में, इसके बाद वृश्चिक राशि में प्रवेश। नक्षत्र आज का विशाखा रहेगा शाम पाँच बजकर तेईस मिनट तक, इसके बाद अनुराधा नक्षत्र का आरंभ। योग रहेगा आज का सिद्ध, तद अनुसार दिनांक 19 जून दिन बुधवार। राहुकाल दोपहर 12 से 1:30 बजे तक और गुलिक काल सुबह 10:30 से 12 बजे तक। राहुकाल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित है।
कोई भी नया और शुभ काम इसमें नहीं करना होगा, लेकिन गुलिक काल एक ऐसा समय होता है जिसमें आप कोई भी नया और शुभ काम का शुभारंभ कर सकते हैं। कार्य आपके संपादित हो जाते हैं, सही समय पे संपन्न होते हैं। तो मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज के पूरे दिन का हाल, आज की भविष्य वाणी। मेष राशि, चंद्रमा तुला और वृश्चिक दो राशियों में, सप्तम और अष्टम। प्रातःकालीन वेला एक सकारात्मक प्रभाव के साथ और उसके बाद उतार चढ़ाव बढ़ जाएगा। व्यापार पढ़ाई के बाद देखा जाए तो उत्तम स्थिति में है। बिजनेस में सकारात्मकता है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय आपके पक्ष में है। प्राइवेट सेक्टर की बात अवश्य करेंगे तो यहाँ पर मामला थोड़ा हाथ से बाहर जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम देने के लिए व्याकुल है, व्यग्र है। दाम्पत्य जीवन फर्स्ट हाफ आपके फेवर में है, सेकेंड हाफ में बहुत सारी विसंगतियां, बहुत सारी समस्याएं आपके लिए नुकसान की स्थिति में आएंगी। स्वास्थ्य बस केवल एक समस्या और वो है ब्रीथिंग प्रॉब्लम, सांस की दिक्कत। थोड़ा बहुत अष्टम के चंद्रमा के चलते द्वितीय मीटिंग में कुछ गलत आहार के कारण डाइजेशन समस्या भी होगी। मेष राशि उपाय क्या करना है? आज प्रयोग के तौर पर एक स्पेशल प्रयोग, महाशुभ प्रयोग हम बता दें तो मस्तक पर तिलक लगा लीजिएगा, कुमकुम लाल रंग। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत 55। वृषभ राशि, बहुत सारे विषय आपके पक्ष से बाहर जा रहे हैं। पढ़ाई नहीं हो पाएगी, शिक्षा में बहुत सारी दिक्कतें, परेशानियां बढ़ रही हैं। छठे और सातवें में चंद्रमा का प्रभाव रहेगा आज। पढ़ाई में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। व्यापार आपके लिए अनुकूल स्थिति ला रहा है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं होगी। मजबूत स्थिति के साथ बिजनेस आपका आगे बढ़ेगा।
प्राइवेट सेक्टर के में जॉब करने वालों के लिए स्थिति बहुत सकारात्मक है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूलता के साथ चल रहा है। समय फेवर करेगा। सरकारी क्षेत्र काम में मन नहीं लगने के कारण स्थितियां हाथ से बाहर जाएंगी। दाम्पत्य जीवन हर तरह से आपके लिए सकारात्मक परिणाम देगा। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। स्वास्थ्य उतार चढ़ाव से युक्त है, मानसिक परेशानी बढ़ सकती है। क्या उपाय करना है? उल्टी हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर ले। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, यहाँ चंद्रमा पंचम और छठे में आज संचरण करेंगे। 19 जून पढ़ाई में मामला हाथ से बाहर जाएगा, शिक्षा अच्छी स्थिति में नहीं है। व्यापार के लिए आज रिस्क लेना भारी पड़ेगा, पैसे की समस्या आ सकती है। प्राइवेट सेक्टर कुछ बेहतर परिणाम दे रहा है, जैसा आपने विचार किया है उसके उससे थोड़ा सा बेहतर परिणाम देगा। सरकारी क्षेत्र परिस्थितियों के अनुसार कुछ नया आरंभ करने के लिए प्रेरित करेगा। आप बॉस के साथ तालमेल और सामंजस्य बेहतर बनाएं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, अनुकूलता जरूर मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो सब कुछ बहुत अनुकूल है आज। हल्का फुल्का पुरानी बीमारियां जिनकी हैं उनको सावधान रहने की आवश्यकता है। क्या उपाय करना है आज के लिए मिथुन राशि वालों को? भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करें। ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः 21 बार इस मंत्र का जाप कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कर्क राशि, चतुर्थ और पंचम का चंद्रमा आपके लिए कई दरवाजे खोलेगा। पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में सुधार होगा, व्यापार की परेशानी दूर होगी, बिजनेस आपके लिए अनुकूलता देगा। प्राइवेट सेक्टर तनाव की स्थिति ला रहा है, प्राइवेट सेक्टर को संभालें। सरकारी क्षेत्र कुछ बेहतर परिणाम देगा, गवर्नमेंट सेक्टर की चिंता कदापि न करें। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अवसर अच्छा दे रहा है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा। संतान को लेकर के कुछ बेहतर परिणाम, बेहतर विचार बनेंगे। स्वास्थ्य देखा जाए तो खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर उल्टी हथेली पर सामान्य जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव करें। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, तृतीय और चतुर्थ के चंद्रमा के बीच आज फंसे हुए महसूस करेंगे आप। पढ़ाई तो बहुत अच्छी नहीं रहेगी, शिक्षा में कई तरह से गड़बड़ी होगी, शिक्षा की स्थिति परेशानी वाली है। व्यापार आपके लिए बेहतर परिणाम दे रहा है, बिजनेस में आप आगे बढ़ेंगे। बिजनेस में आपको आज कुछ बहुत अनुकूलता प्राप्त होगी। प्राइवेट सेक्टर में चीज़ें बैलेंस हो रही हैं। आज हो सकता है कि आपके लिए अवसर बड़े मिले। नए वाहन की तरफ भी इशारा मिलता है। सरकारी क्षेत्र सकारात्मकता दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता है, मानसिक शांति मिलेगी। दाम्पत्य जीवन कुछ नुकसान दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है? गुलाब जल दाहिनी हथेली पर लेकर के सिंह राशि वालों को ओम घृणि सूर्याय नमः कहते हुए अपने ऊपर छिड़काव करिए। शुभ रंग आपके लिए आज सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। कन्या राशि, द्वितीय और तृतीय में चंद्रमा मानसिक उद्वेग अवश्य देगा। पढ़ाई नहीं हो पाएगी, शिक्षा में कई तरह से आपको दिक्कतें आएंगी, परेशान महसूस करेंगे आप। व्यापार आपके लिए बड़ा अवसर प्रदान करेगा। बिजनेस की स्थिति बहुत कुछ बेहतर कर रही है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर नया दे रहा है, सकारात्मकता दे रहा है, शुभता दे रहा है। सरकारी क्षेत्र को साध लीजिए तो सब कुछ बेहतर है, साधने का प्रयास करिए। दाम्पत्य जीवन नया आरंभ, नया विचार, पति पत्नी के बीच तालमेल की शुभता। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन और नेत्र दोष पैदा होगा। क्या उपाय करना है कन्या राशि वालों को? सीधी हथेली पर कच्चा दूध लेकर शिवलिंग पर ओम नमः शिवाय कहते हुए अर्पित करें। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत बावन।
तुला राशि, उतार चढ़ाव से युक्त दिन, पढ़ाई नहीं हो पाएगी, शिक्षा में मानसिक विकार हो रहा है, थोड़ा संभलें। व्यापार अच्छा है, बिजनेस की चिंता न करें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दे रहा है, अनुकूलता है। सरकारी क्षेत्र को साधने में आपको कामयाबी मिलेगी। दाम्पत्य जीवन बेहतरीन, पति पत्नी का साथ, एक दूसरे को सपोर्ट मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? गुलाब जल अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, कई मैटर आपके हाथ से बाहर जाएंगे आज। द्वादश में चंद्रमा है, सूर्योदय के समय फिर आपके लग्न में आ जाएगा, अर्थात अनुराधा नक्षत्र शनि का नक्षत्र। वृश्चिक के लिए शनि अकारक होते हैं, तो पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार आपके लिए अच्छा रहेगा, बिजनेस की स्थिति बेहतरीन। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए उतार चढ़ाव से युक्त रहेगा। सरकारी क्षेत्र में सुधार लाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन वृश्चिक राशि, शुक्र का प्रभाव सूर्य के साथ मिथुन राशि में है, अष्टम में है। मैटर कुछ हाथ से बाहर जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में जुकाम खांसी के साथ साथ डाइजेशन की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत बावन। धनुराशि, एकादश और द्वादश का चंद्रमा आपके लिए कुछ परेशानी का कारण बनेगा। शिक्षा प्रभावित हो रही है, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। शिक्षा को लेकर के सतर्कता अनिवार्य है। व्यापार की स्थिति को लेकर के थोड़ा सा अटेंटिव होइए, बिजनेस पर ध्यान देने की आवश्यकता है।
प्राइवेट सेक्टर में जितना आप संभल सकते हैं उतना आपको संभलना चाहिए। सरकारी क्षेत्र कुछ नया आरंभ कर रहा है। दाम्पत्य जीवन बेहतर है, पत्नी का साथ मिल रहा है, सपोर्ट मिल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज स्थिति आपके हाथ से बाहर निकल सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज धनु राशि वालों को? आज अपने मस्तक पर शुद्ध देशी घी से तिलक करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। मकर राशि, दसम और एकादश का चंद्रमा मानसिक उद्वेग देगा। आज पढ़ाई में कम मन लगेगा। शिक्षा प्रभावित हो रही है। व्यापार आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम की तरफ इशारा करता है। बिजनेस में आप कुछ बेहतर करने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर कुछ उतार चढ़ाव से युक्त समय दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में आपको कुछ नुकसान उठाना पड़ सकता है। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार से आपके लिए सक्षमता और शुभता देगा। दाम्पत्य जीवन बेहतरीन, पत्नी का साथ मिल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो अवसर उत्तम स्थिति में है। मकर राशि, जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है, अन्यथा संतुलन बना हुआ है। क्या उपाय करना है? अपने मस्तक पर शुद्ध देशी घी से तिलक लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। चर्चा कुंभ राशि की। चंद्रमा का प्रभाव आज हर प्रकार से आपके लिए अनुकूल स्थिति में है। पढ़ाई शुभ स्थिति, शिक्षा में सुधार। व्यापार की स्थिति देखा जाए तो अब देखिए, दसम में जब चंद्रमा का प्रवेश होगा वृश्चिक राशि में, तो वो आपके लिए कुछ नया कर रहा है, शुभ कर रहा है। तो आपको चिंता की आवश्यकता नहीं है, बस आप जैसे हैं कदम बढ़ाते जाइए। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ वाहन सुख और नई नौकरी की संभावनाएं भी तलाशनी हो तो दोपहर के बाद तलाश सकते हैं। सरकारी क्षेत्र आज 19 जून को उतार चढ़ाव डामाडोल, दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है?
प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर हल्दी का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत बावन। अंतिम राशि मीन, यहाँ चंद्रमा अष्टम और नवम में रहेंगे। मानसिक अशांति मिल सकती है, पढ़ाई नहीं हो पाएगी आज, कुछ न कुछ उलझन वाला जो है बातचीत हो जाएगा। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में आपको चिंता नहीं करना है, बेहतरीन अवसर है। प्राइवेट सेक्टर में समय के साथ कदम बढ़ाना आपके लिए अनुकूलता देगा। सरकारी क्षेत्र मानसिक अशांति दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को साधें। दाम्पत्य जीवन, पत्नी और पति के बीच तालमेल की स्थिति बहुत अनुकूल है। स्वास्थ्य देखा जाए तो सांस की दिक्कत और पेट की समस्या होगी। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पे हल्दी से तिलक कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। राशियों की स्थिति समझा दिया हूं, एक बार पुनः आपको बता दूं कि आपके पास अभी भी एक दो घंटे का समय है, मतलब आप सुबह दस बजे तक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं मनोकामना सिद्धि अनुष्ठान में। मात्र इक्यावन सौ रुपये जीएसटी सहित दे करके इस अनुष्ठान का पूर्ण लाभ और पंच प्रकार के विशेष सामग्री उपचार के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। उनकी प्रयोग विधि हम आपको बताएंगे वीडियो के माध्यम से, जो जो भाग लेगा उसको। तो देर मत करिए, अगर आप भाग लेने के लिए विचार कर रहे हैं तो अभी भी आपके पास समय है, बस तुरंत आप रजिस्ट्रेशन करवा लें। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज के लिए स्पेशल शुभ सक्सेस की। रिंग फिंगर में देसी घी और हल्दी लगाकर अपने कंठ को छू दे, काम पूरा। चर्चा आज के लिए चलते चलते अब भाग्याक्षर का। मेष वाक्षर वृषभ का, मिथुन याक्षर कर्क पा, सिंह चाक्षर कन्या ता, तुला भाक्षर वृश्चिक धा, धनु वाक्षर मकर खा, कुंभ माक्षर मीन जा। शुभ भाग्याक्षर पर जो है इसे अपने पास रखना होता है। चंद्र राशि के अनुसार लिख करके पास में रख लीजिए। और अब जान लेते हैं आज के लिए स्पेशल आयुष्मान भव। जिनका आज हैप्पी बर्थडे है उनके लिए शुभकामनाओं सहित रिंग फिंगर में केसर लगा लीजिए और शिवलिंग को स्पर्श करके ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप कर लीजिए, काम पूरा। किसी को आज थोड़ा सा खाने पीने की वस्तु दान कर दीजिए और अगर संभव है तो रुद्राभिषेक भी करवा लीजिए। मैरिज एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे हैं तो पति पत्नी मिलकर शिवालय की 3 परिक्रमा कर लें, रुद्राभिषेक करवा लें और 3 माला गायत्री मंत्र का जाप बैठकर कर लें। आज के लिए इतना ही। एक बार पुनः आपसे आग्रह करते हैं कि आप जितनी जल्दी हो सके रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए और आनंद उठाइए। नई जानकारी यह है कि कल परसों 2 दिन बनारस हम रहेंगे। अपॉइंटमेंट लगातार चल रहा है। बनारस वाले अगर आप मिलना चाहते हैं तो आपके पास बड़ा अवसर है बनारस में मिलने का, मिलकर कुंडली दिखाने का। देर मत करिए, तुरंत अपॉइंटमेंट बुक कराइए और आइए बनारस बाबा विश्वनाथ की नगरी में। और अगर आप लोग ठीक-ठाक संख्या तक आ गए और हमारा मन लग गया तो हर महीने हम बनारस आना चाहेंगे। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कितना प्यार अपना देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद, नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।